जय हिंद बच्चों, welcome back. पुनः आपका स्वागत है Samadhanstudy यूट्यूब चैनल में। बहुत ही बहुत आपको शुभकामनाएं जिन विद्यार्थियों के बहुत ही अच्छे मार्क्स आए हैं और जो विद्यार्थी यहाँ 2021 की प्रिपरेशन करना चाहता है और हमसे पढ़ना चाहता है और अपनी मंजिल को पाना चाहता है, अपने पेरेंट्स का, अपने माता पिता का नाम रोशन करना चाहता है, अपना एक अच्छे से नाम कमाना चाहता है, तो आपको बच्चा यहाँ पर क्लासेस लगाना बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो हम आपके साथ जुड़ चुके हैं, क्या आप भी हमारे साथ जुड़ने में तैयार हैं? तो जल्दी से बता दीजिए मुझे कि हाँ सर हम भी तैयार हैं। तो आज मैंने बहुत ही शानदार तरीके से पेपर लाया है। कौन सा सर? ANM अभी जो आपका एग्जाम हुआ सात दिन पहले उसका पेपर लाया है मैंने पंद्रह फरवरी, जैसे कि आपको एग्जाम डेट दिख रही है, पहली शिफ्ट का यह ANM वाला स्टूडेंट का पेपर है। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग अधिक से अधिक संख्या में जुड़े बच्चा, और कैसा एग्जाम का Pattern पूछा गया था दो हज़ार बीस में और उसी Pattern पर हमें पढ़ना है दो हज़ार इक्कीस में। तो जो है यह पेपर उन विद्यार्थियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो यहाँ पर मेहनत करता है और हमें कमेंट्स करता है कि सर साइंस के ऐसे क्वेश्चन नहीं आते। आज साइंस के और जीके के भी क्वेश्चन है हमारे पास, जिसमें साइंस के हमारे पास सौ क्वेश्चन है और जीके के हमारे पास पचास क्वेश्चन है। तो पूरा हम लोग पढ़ने वाले हैं। जो भी स्टूडेंट PNST की तैयारी कर रहा है, डाइट की तैयारी कर रहा है, वेटनरी की तैयारी कर रहा है, ANM वाली तैयारी कर रहा है, बच्चा आप लोग लेवल देख लीजिए एग्जाम का, एग्जाम का पेपर आपके सामने करवा रहा हूँ यहाँ पर। और आप जो मैं चाहता हूँ कि अधिक से अधिक संख्या में जुड़े और यहाँ पर देख लीजिए लेवल किस Pattern पर और जो हमारी तैयारी चल रही है क्या ठीक चल रही है या नहीं है। यही मेरा मकसद है आपको कि हम जो पढ़ा रहे हैं बच्चा वो क्वेश्चन में जो आपके पेपर में आ रहा है या नहीं रहा आ रहा है। तो चलिए बच्चा मैं अब सेशन स्टार्ट करूँगा। क्या आप लोग सहमत है यहाँ पर? तो मुझे थम्सअप कर दीजिए कि हाँ सर हम जुड़ चुके हैं। चलिए कितने स्टूडेंट जुड़ चुके हैं मुझे जरूर से थम्सअप करके बताइए, मैं तब स्टार्ट करूंगा। एक एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी विद्यार्थियों के लिए, तो मैं चाहता हूं कि आप लोग जुड़िए और इस सेशन का लाभ लें। चलिए दीपाली जी गुड मॉर्निंग, आप सभी विद्यार्थियों को गुड मॉर्निंग। तो चलिए देखिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुके हैं। क्या इस तरीके से क्वेश्चन आपने पढ़ा था? तो देखिए क्वेश्चन है आपके सामने, नर्मदा क्षिप्रा सिंहस्थ पिक परियोजना सफलता सफलतापूर्वक वर्ष खालिस्तान में शुरू हुई। तो बच्चा यह शुरू हुई थी दो हज़ार चौदह में। कब शुरू हुई थी? यह दो हज़ार चौदह में शुरू हुई थी। मैंने जो क्लास बनाया था उसमें आपको बता दिया था। जी हाँ सर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन पूछा गया था बच्चा। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था, सत्यमेव जयते उपनिषद का मूल्य स्रोत निम्नलिखित में से कहाँ से है? तो देखिए इसका राइट Answer क्या होगा सर? मुंडक उपनिषद। तो आपने देखा होगा जो आपका कौन सा सर, वंदे मातरम जो आप गाते हैं, सुजलम सुफलम। चलिए गुड मॉर्निंग बच्चा, गुड मॉर्निंग आप सभी विद्यार्थियों को। जो आप लोग सुजलम सुफलम जो गाते हैं उसे ही मुंडक उपनिषद जो आपका सॉरी गाइस वह जो है कहाँ से बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने उसका क्या किया था, रचना किया था। पर आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया था? तो यहाँ से आपसे पूछा गया था क्या सर? तो यहाँ पर आपको पूछा गया था सत्यमेव जयते, और सत्यमेव जयते भी कहाँ से लिया गया है? मुंडक उपनिषद से लिया गया है, और आपका वंदे मातरम भी वहीं से लिया गया है। क्या आपको समझ में आ चुका है? थम्सअप कर दीजिए कि हाँ सर अब हम लोग गलतियां नहीं करेंगे। Pattern देख लीजिए एग्जाम का बच्चा। देखिए क्या है सर, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपसे। तो देखिए आपका सेकंड क्वेश्चन क्या पूछा गया था, मध्य प्रदेश में जन्मे असलम शेख खां भारत के प्रसिद्ध खिलाड़ी है, किस खेल से खिलाड़ी थे? तो यह थे आपके हॉकी से। अगर किसी विद्यार्थियों को अगर Answer की दिख नहीं रही होगी तो बच्चा इस तरीके से आप लोग Answer की चेक कर सकते हैं, मैंने वीडियो बना दिया है आपके लिए। चलिए देखते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था आपसे। मैं इसका Answer Answer ही बता रहा हूँ बच्चों आपको, और आपको जो ऐसा लगता है कि आप लोग इसे नोट डाउन करें, क्योंकि यह जो है अभी जो है आपका पेपर हुआ था सात दिन पहले, उसी का पेपर मैंने आपके लिए एनालिसिस के तौर पर लाया है। मध्य प्रदेश में प्रसिद्ध खेल व्यक्तित्व मोहम्मद मोहम्मद समीर दाद का संबंध है, तो आपको बताना है किस खेल से संबंधित है। तो सर यह है हॉकी से संबंधित। किससे संबंधित है? हॉकी से संबंधित है। इसके बाद बच्चा मैं आपके साइंस के भी क्वेश्चन कराऊंगा, महामैराथन क्लास है, मतलब आपके यहाँ पर मुझे डेढ़ सौ क्वेश्चन करवाना है। कितने? डेढ़ सौ क्वेश्चन करवाना है। इसके बाद साइंस के भी क्वेश्चन मैं आपके लिए ला रहा हूँ। तो चलिए बढ़ते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था आपसे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा शहर स्मार्ट सिटी मिशन का हिस्सा नहीं है। क्या पूछा गया था सर? नहीं है पूछा गया था। और कौन सा नहीं है सर? तो यहाँ पर गुना नहीं है। कौन सा नहीं है सर? गुना नहीं है। तो यहाँ पर ये बच्ची है, इन्होंने तो माइनस मार्किंग नहीं रहने के बावजूद भी यहाँ पर टिक नहीं लगा पाए। तो क्या हुआ सर? गुना इसका राइट Answer होगा। क्या आप सभी बेहतरीन तरीके से कर पाए क्या? चलिए बिल्कुल सभी बच्चों ने सही प्रयास किया है। चलिए देखते बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। मध्य प्रदेश में वैनगंगा नदी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? चलिए यहाँ पर क्या Answer होगा सर? तो यहाँ पर गोदावरी Answer होगा। क्या सभी बच्चे ऑप्शन नंबर बी कर पाए थे? तो बिल्कुल अगर आप सभी विद्यार्थी ने ऑप्शन नंबर बी प्रयास किया तो बिल्कुल सही प्रयास किया था। चलिए क्या आप सभी विद्यार्थी हमसे जुड़ पाए क्या? जल्दी से मुझे कमेंट्स करके बताइए कि कितने विद्यार्थी जुड़ चुके हैं बच्चा इस क्लास में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है आपकी, तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग अधिक से अधिक संख्या में जुड़िएगा। चलिए सभी को गुड मॉर्निंग सर। पीएटी की सेकंड काउंसलिंग कब से स्टार्ट? सेकंड काउंसलिंग जल्दी ही स्टार्ट होने वाली है, अभी सीटों की कोई जानकारी हमें प्रोवाइड नहीं की गई है। चलिए तो आप मैं चाहता हूँ अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। आप सभी विद्यार्थी जो यहाँ पर हमसे आठ बजे जुड़ते हैं आज महामैराथन क्लास में, जल्दी से आप सभी विद्यार्थी जुड़ जाइएगा। दुबरी वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के किस जिले में है? बच्चा मेरी जो एमपी वाली मैंने आपके लिए महामैराथन क्लास लिया था तीन हावर्स की, वहाँ पर जाके देख लीजिए, सेम टू सेम मैंने क्वेश्चन करवा रखा है आपके लिए। देखिए तो सर इसका राइट Answer होगा आपका सीधी। क्या होगा सर? सीधी। अगर ऑप्शन नंबर आपका ए प्रयास था तो बिल्कुल सही प्रयास था। चलिए बढ़ते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्या नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपसे? पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को 2000 पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को भारत में बाईसवां रिजर्व टाइगर के रूप में किस वर्ष शामिल किया गया था? तो यह किया था उन्नीस सौ चौरानवे में। किसको किया था? उन्नीस सौ चौरानवे में किया था। क्या आपको समझ में आ रहा है क्या सेशन? जल्दी से मुझे थम्स अप कर दीजिए, क्या यहाँ पर आपको सेशन समझ में आ रहा है? अगर आप लोग इसे नोट डाउन करेंगे बच्चा तो आपके लिए ही बहुत ही अच्छा होगा, बहुत ही शानदार तरीके से। एक बार मुझे थम्स अप कर दीजिए और कितने लोग जुड़ चुके हैं मुझे कमेंट्स करके जरूर से बताइएगा।
चलिए बढ़ते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था आपसे। तो देखिए क्वेश्चन पूछा गया था, ऐसा माना जाता है कि भगवान कृष्ण ने अपनी स्कूली शिक्षा उज्जैन स्थित खालिस्तान में की थी। तो यह क्वेश्चन तो बहुत ही ईजी था, संदीपनी आश्रम में जो है यहाँ पर क्या की थी इन्होंने, शिक्षा ग्रहण की थी, यह आपको ध्यान रखना है। ठीक है बच्चा, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था आपसे। क्वेश्चन क्रमांक दस जो आपसे पूछा गया था, क्या है सर क्वेश्चन? खालिस्तान में स्थित हनुमान धारा मंदिर वह स्थान माना जाता है जहां भगवान हनुमान ने अपनी पूंछ में लंका में आग लगाने के बाद विश्राम किया था। तो सर यह Answer होगा चित्रकूट। तो आप जो है ये चित्रकूट कहाँ स्थित है सर? तो यह सतना में स्थित है। कहाँ है सर? सतना में स्थित है। कभी जाने का मौका मिले तो आप सभी लोग जाके देख लग, देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था? तो सर नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इजी और बहुत ही शानदार क्वेश्चन पूछा गया था। भारत में किसी भी राज्य का राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? तो बच्चा देखिए, अगर आपको यहाँ पर राज्यपाल बनना है चाहे राष्ट्रपति बनना है, आपकी उम्र कितनी होना चाहिए सर? पैंतीस साल होना चाहिए। कितनी होना चाहिए सर? तो यहाँ पर पैंतीस साल आपकी उम्र होना चाहिए। तो क्या आपने सही प्रयास किया था जब आपने एग्जाम हॉल में दिया होगा बच्चा? तो आप जो है आप लोग गलतियां नहीं करेंगे। हमने पूरा पेपर आपके लिए एनालिसिस तौर पर लाया है। तो जिन विद्यार्थियों ने यहाँ पर Answer की नहीं देख पाया है तो इस तरीके इसको आप लोग देखकर जो है अपने Answer भी पिक कर पाते कि आपने कौन सा Answer लगाया है। चलिए दिसंबर दो हज़ार बीस में भारत, भारत भर में अंतिम मील का पर डिजिटल वित्तीय समावेश प्रदान करने के प्रयास में डाक विभाग के साथ भारतीय डाक भुगतान बैंक द्वारा शुरू किया गया एप्लीकेशन कौन सा था? तो यह कौन सा था सर? तो यह डाक पे इसका जो है एप्लीकेशन का नाम था, आपने देखा होगा। चलिए बढ़ते हैं, क्या नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया सर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ध्यानपूर्वक क्वेश्चन को पढ़िएगा बच्चा। बैंकॉक 2028 एशियाई कप स्टेज एक में स्वर्ण पदक जीतने वाली मध्य प्रदेश की मुस्कान किरार, बहुत ही शानदार क्वेश्चन पूछा गया था बच्चा। मुस्कान किरार किस खेल से संबंधित है? तो यह सर है तीरंदाजी से। किस खेल से संबंधित है? तीरंदाजी से संबंधित है। क्या आपको सेशन समझ में आ रहा है कि मुझे थम्सअप जरूर कीजिएगा। चलिए कितने विद्यार्थी जुड़े हैं हमसे, थम्सअप जरूर कीजिएगा बच्चा, क्योंकि अभी मैं इसके बाद साइंस के भी क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया सर? एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए, जो स्टूडेंट हमें देख पा रहा है, हमें सुन पा रहा है, एक बार वो सेशन को शेयर जरूर कीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा ग्लोबल टीचर प्राइज 2020 में प्राप्त करता है, मतलब किसने जीता था? तो यह था रंजीत सिंह दिवाले। कौन सा था? रंजीत सिंह दिवाले। यह सेशन लाने का मकसद यही था बच्चों मेरा कि आप लोग जो है एग्जाम का Pattern समझ लीजिए, क्या 2020 वाली एग्जाम में कैसा Pattern पूछा गया था, उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग 2021 में तैयारी करने वाले हैं। जी हाँ बच्चों, बिल्कुल थम्स अप कर दिया आपने। चलिए सेशन समझ में भी आ रहा है आपको।
इसलिए मैं इसको लॉन्ग नहीं कर रहा हूँ, ठीक है बच्चा। मैं चारों ऑप्शन देकर भी आपसे कमेंट्स करके क्वेश्चन का Answer पूछ सकता था, और बट यह नहीं चाहता मैं कि आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट हो और आप लोग जो है ऐसा मतलब यहाँ तो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यह दो हज़ार जो बीस के आपसे क्वेश्चन पूछा गया था इन्होंने, तो यह दो हज़ार बीस के क्वेश्चन ऑलमोस्ट दस क्वेश्चन तो आना ही है। डेढ़ सौ नंबर का पेपर था बेटा आपका, तो दस क्वेश्चन आना ही है। इसलिए मैंने यह सेशन लाया है और इसी के अकॉर्डिंग मेरी क्लासेस चल रही है, तो उसके थ्रू ही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हाँ सर इस तरीके से आपको प्रिपरेशन करना है। देखिए इन यहाँ पर एक बुक का नाम दिया है सर, क्या है, in pursuit of justice a biography पुस्तक के लेखक कौन थे, जस्टिस। मतलब सर यह तो जस्टिस की पुस्तक है, तो बिल्कुल जस्टिस आप लोग Answer लगा सकते थे। तो जिन विद्यार्थियों ने यहाँ रॉन्ग कर दिया था तो क्या लिखेंगे सर, जस्टिस रांजीर सचर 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 इसका राइट Answer होगा। क्या आपको समझ में आ चुका है क्या? बिल्कुल आ चुका है, तो ध्यानपूर्वक देखिएगा। सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बता दें, शिवराज सिंह चौहान ने वर्ष खाली बार मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी, तो यह ली थी सर दो हज़ार पाँच में। कब ली थी सर? तो दो हज़ार पाँच में पहली बार इन्होंने शपथ ली थी। अभी कौन सा कार्यकाल चल रहा है सर? तो दो हज़ार पाँच से आप लगा सकते हैं, पाँच पाँच साल में यह एक बार क्या बनते हैं सर, सीएम बना जाता है। तो अभी कौन सा साल चल रहा है सर? तो अभी इनका जो है पाँच से दस एक चला, पंद्रह से आपका दस से पंद्रह एक चला, और अभी जो है उनका तीसरा साल चल रहा है, ठीक है बच्चों। चलिए बढ़ते बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्या क्वेश्चन पूछा गया था सर? तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, ऐतिहासिक शहर बुरहानपुर किस नदी के कारण, तो यह किस नदी के किनारे बसा है बच्चा? मैंने बताया था आपको, मेरी क्लास जिन विद्यार्थियों ने नहीं देखा था, अगर वह मेहनत करना चाहते हैं तो क्लास एक बार जाके देख लीजिएगा, ठीक है बच्चों। मैंने क्लास बनाया था, आपको बताया था कि ऐतिहासिक जो शहर है वह आपको ध्यान रखना है, बुरहानपुर भी बताया था मैंने आपको, ताप्ती नदी के किनारे बसा है। तो क्या होगा सर इसका राइट Answer? तो ताप्ती नदी इसका राइट Answer होगा। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था आपसे, मध्य प्रदेश ने पैंतीसवीं राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक चैंपियनशिप दो हज़ार उन्नीस में लड़कियों की दो सौ मीटर रन में मतलब एक नया नया रिकॉर्ड बनाया था। तो यह किसने बनाया था सर? तो यह बुसरा खा गौरी ने बनाया था। किसने बनाया था सर? बुसरा खा गौरी ने यह बनाया था। चलिए यहाँ पर अधिक से अधिक आप लोग स्टूडेंट को जोड़िए बच्चा, यहाँ बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है। कुछ दिन में मैं ANM वाले स्टूडेंट का भी और जो PNST वाले का भी जो है यहाँ पर एनालिसिस करवाने वाला हूँ। चलिए क्या है सर नेक्स्ट क्वेश्चन, उज्जैन में पहले कालिदास समारोह का आयोजन खालिस्तान द्वारा किया गया था, तो यह था सूर्य नारायण व्यास द्वारा। किसके द्वारा किया गया था? तो यह सूर्य नारायण व्यास द्वारा किया गया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा जलप्रपात इंदौर में स्थित है? तो एक धुआंधार तो कहाँ स्थित है सर? जबलपुर में स्थित है। कहाँ है? नर्मदा नदी के किनारे बसा है। तो इसका राइट Answer होगा तींचा। तो तींचा है जो यहाँ पर कहाँ है सर? इंदौर में स्थित है। चलिए अब आप लोग गलतियां नहीं करेंगे। चलिए बढ़ते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था मध्य प्रदेश में ऊर्जा विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? मैंने आपको पहले ही बता दिया था, बहुत बार बताया था कि अगर बच्चा आपको मुख्यालय पूछा जाए तो आग बंद करके भोपाल लगा दीजिएगा। अगर आपने नहीं लगाया होगा तो आपकी ही गलती होगी। मैंने आपको बताया था जब आपकी मैंने जीके की क्लास ली थी।
चलिए बढ़ते हैं बच्चा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था तो देख लेते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 1965 में मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे शपथ लिया था। यह भी आपको बताया था मैंने कि आप लोग प्रथम और जो है करंट वाले यहाँ पर व्यक्तियों को ध्यानपूर्वक याद कर लीजिएगा। तो न्यायालय हिदायतुल्ला इसका राइट Answer होगा। क्या होगा सर? हिदायतुल्ला जो आपके पहले कौन थे? न्यायाधीश, न्यायालय और न्यायाधीश थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, इंदिरा सागर परियोजना का मुख्य बांध मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो सर यह खंडवा में स्थित है। कहाँ है सर? खंडवा में स्थित है। बैतूल बालाघाट जो है आपका वैनगंगा नदी के किनारे बसा है। चलिए बैतूल में ताप्ती नदी किनारे बसी है। चलिए इसी तरीके से आपको याद रखना है, यह क्वेश्चन पूछा गया था आपसे। बहिष्कृत हितकारिणी सभा को खालिस्तान द्वारा सम्मान स्थापित किया गया था। तो यह बी आर आम्बेडकर जो आपके संविधान सभा मतलब प्रारूप समिति के सदस्य भी माने जाते हैं। कौन सर? B R Ambedkar. क्या आपको सेशन समझ में आ रहा है बच्चों? तो एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए। चलिए मैं चाहता हूं यहाँ पर कि आप लोग अधिक से अधिक संख्या में जुड़े इस क्लास में, और जो है आपको मैं यही यही कहना चाहता हूँ बच्चों कि आप लोग इस क्लास में जुड़े और अपने दोस्तों को भी जोड़िए। मैं चाहता हूँ कि अधिक से अधिक संख्या में सभी विद्यार्थियों का सिलेक्शन हो ले। चलिए सर क्वेश्चन आ चुका है, क्या क्वेश्चन पूछा गया है? मंगरू गानू उइके एक समाजसेवी कार्यकर्ता है जिन्होंने अनाथाल और कई प्राथमिक स्कूलों की स्थापना की। वह मध्य प्रदेश के किस निर्वाचन क्षेत्र में पांचवी लोकसभा के सदस्य है? तो देखिए सर यह है मंडला के। कहाँ है कि सर? मंडला के है। क्या आपका ऑप्शन नंबर डी प्रयास था? तो बिल्कुल अगर आपने ऑप्शन नंबर डी प्रयास किया है तो सही प्रयास किया है। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए अभी बच्चों मैं साइंस के भी क्वेश्चन लाने वाला हूँ, थोड़ा वेट कीजिएगा, साइंस को क्वेश्चन भी जल्दी ही अभी स्टार्ट होने वाले नीचे। चलिए मध्य प्रदेश के किस मध्य प्रदेश के की आ, के किस पूर्व क्रिकेटर कप्तान ने उन्नीस सौ छियासी में अर्जुन पुरस्कार जीता गया था? तो यह था संध्या अग्रवाल। कौन था सर? संध्या अग्रवाल थे। और यह खिलाड़ी कौन से थे? मध्य प्रदेश के थे। हाँ सर बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है सर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, क्या है सर? मालवा क्षेत्र में किस प्रकार की जलवायु है? तो यह है मानसूनी जलवायु। कौन सी है सर? तो मानसूनी जलवायु। अगर आपका प्रयास आ रहा है तो बिल्कुल सही प्रयास किया है और बहुत ही शानदार प्रयास किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया सर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, वर्ष अठारह सौ तिरानवे में स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में सम्मेलन में विश्व खाली विश्व खालिस्तान सम्मेलन में भाषण दिया था। इन्होंने जो है भाषण दिया था, धर्म सम्मेलन था अठारह में दिया था। ठीक है बच्चा, अब नेक्स्ट बार क्या पूछा जा सकता है आपसे? तो आपसे पूछा जा सकता है कौन से सन में दिया था सर? तो यहाँ पर अठारह सौ तिरानवे में दिया था। क्या आपको समझ में आ रहा है? तो मुझे जल्दी से अभी सभी विद्यार्थी हमें देख पा रहे हैं क्या मुझे समझ में आ जाएगा। अब बताइए स्वामी विवेकानंद जी के जन्मदिन पर कौन सा दिवस मनाया जाता है? चलिए बारह जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है, जल्दी से मुझे कमेंट्स करके बताएं।
चलिए सभी विद्यार्थी अगर हमें देख पा रहे हैं तो आप लोग तो कमेंट्स नहीं कर पा रहे हैं, यहाँ पर हम लोग Answer ही Answer बता रहे हैं, तो आप लोग मुझे कमेंट्स करके बता दीजिए कि 12 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है। चलिए मैं जब तक नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बता दूंगा। देखिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया था? तो सर नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया था, बाल निषेतन निकेतन संघ मध्य प्रदेश राज्य का पहला मोन मॉन्टेसरी स्कूल था जिसने स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में विनायक सीताराम ता, तात्या सरवटे की उनकी बेटी द्वारा किया गया था। तो यह था शालिनी ताई द्वारा। किसके द्वारा? शालिनी ताई। चलिए चलिए शरद जी बोल रहे हैं युवा दिवस। बिल्कुल बेटा, क्या होगा सर? युवा दिवस। 12 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो एक ही स्टूडेंट का Answer सही आया हमारे पास, युवा दिवस। क्या आप सभी को पता नहीं है क्या? अगर नहीं है तो आपको पढ़ने की ज़रूरत है। चलिए, भारत रत्न पाने वाली मध्य प्रदेश की पहली महिला। मैंने आपको बताया था बच्चा कि आप लोग को पहले जिन जिन को अवार्ड मिला है, कौन से को, जैसे न्यायालय है, न्यायाधीश है, सबको याद करके जाना है। तो लता मंगेशकर, इसे जो है लता मंगेशकर और को आ, मतलब कौन से और नाम से भी जाना जाता है, जल्दी से मुझे कमेंट्स करके बताएं। लता मंगेशकर को कौन से और नाम से जाना जाता है, जल्दी से मुझे कमेंट्स करके बताइएगा बच्चा, तभी तो हमें समझ में आएगा कि हाँ आपकी प्रिपरेशन सही चल रही है सर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था आपसे, तो जल्दी से बताइएगा। खालिस्तान अमेरिका के केटालिया चैंपी चैनल में पार करने वाले भारत भारत के मध्य प्रदेश में प्रथम एशियाई पैरा तैराक बन गए। मतलब जो इंडिया में भी होना और जो मध्य प्रदेश से बिलोंग करने वाला। चलिए सत्येंद्र सिंह लाहौरिया इसका राइट Answer है। क्या आपको समझ में आ रहा है कि आज का सेशन सेशन समझ में आ रहा है तो एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए। चलिए बढ़ते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो सर नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, क्या है सर नेक्स्ट क्वेश्चन? तो बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन बता दें आपको, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन है? चलिए बिल्कुल बच्चा स्वर कोकिला क्या है, वेरी गुड वेरी गुड बच्चों। चलिए देखिए मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के जो कौन है सर, प्रथम कौन है, जो अध्यक्ष कौन थे? तो क्या है सर डी वी रेंगी। क्या होगा? डी वी रेंगे जो प्रथम थे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया उन्नीस सौ छप्पन में भारत में पहले पुलिस महानिरीक्षक को प्रथम, बहुत ही मतलब आप मध्य प्रदेश का जीके पढ़ रहे हैं बच्चों, ठीक है, तो आपको प्रथम याद रखना बहुत ही जरूरी है। यह तीसरे तीसरा या चौथा क्वेश्चन है। तो मेरी जो जीके वाली क्लास, जिन भी विद्यार्थी जो 2021 में अपनी प्रिपरेशन करना चाहता है, अगर उनके मार्क्स कम हो गए, आप लोग यह डिसाइड कर लीजिए कि सर हमारे मार्क्स कम है तो हम लोग 2021 में जो एग्ज़ाम आने वाली है उसके लिए अभी से प्रिपरेशन करें। मैंने महामैराथन 3 घंटे की जो आपके लिए एक जीके की क्लास बनाई है, जाकर देख लीजिएगा। जो विद्यार्थी ने नहीं देखा है, एज ए टीस क्वेश्चन अपने को मिलने वाले हैं। चलिए तो क्या होगा सर, इसका बी जी घाटे इसका राइट Answer होगा। कौन थे प्रथम महानिदेशक, कौन थे? बी जी घाटे थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया सर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, चलिए सेशन अगर आप सभी विद्यार्थियों को समझ में आ रहा होगा तो मुझे थम्स अप जरूर करिए बच्चा। चलिए, मध्य प्रदेश में किस मुख्य व्यक्ति ने बचपन बचाओ आंदोलन, तो यह कैलाश सत्यार्थी थे। बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछा गया था बच्चों। अगर आप लोग एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे तो ऐसे क्वेश्चन तो गलती मत कीजिएगा। क्या पूछा गया था सर? तो कैलाश सत्यार्थी पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश निवेश संवर्धन अधिनियम को वर्ष खालिस्तान में पारित किया गया था, 2008 में पारित किया था। कब पारित किया था सर? तो 2008 में इन्होंने पारित कर दिया था। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो देखिए बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कौन सा पूछा गया है, उमा भारती वर्ष खालिस्तान में मध्य प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री बनी, तो यह बनी थी 2003 में। कब बनी थी सर? 2003 में। तो बच्चा राइट Answer क्या होगा? 2003 इसका राइट Answer होगा। क्या आप सभी विद्यार्थी सही कर पाएंगे? बिल्कुल, अगर आप सभी विद्यार्थियों ने सही किया तो बहुत ही अच्छा किया है। चलिए, भाई महावीर खालिस्तान तक मध्य प्रदेश राज्य के राज्यपाल के रूप में शपथ मतलब में कार्यरत थे, तो कौन से कार्यकाल में उनका कार्यकाल था? तो उन्नीस सौ अंठानवे से सर 2003 तक थे। कब थे? उन्नीस सौ अंठानवे से 2003 तक थे। क्या आपको समझ में आ रहा है क्या? बिल्कुल आपको समझ में आ ही जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था? तो सर नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश है जिन्होंने 100% जैविक खेती किया था? तो यह था लक्षद्वीप है, तो का लक्षद्वीप। अब जल्दी से मुझे कमेंट्स करके सभी बच्चे बताएं कि लक्षद्वीप की राजधानी क्या है। जल्दी से अगर आपको पता है, अगर आप लोग हमें देख पा रहे हैं तो जल्दी से बताइए मुझे कि आपकी लक्षद्वीप की राजधानी क्या है। तब तक हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए, निम्नलिखित में से किसे F I C C I India sports award 2020 में वार्षिक महिला पैरा एथलेटिक्स पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इसका नाम क्या था सर? सिमरन शर्मा। क्या होगा सर? सिमरन शर्मा इसका राइट Answer था। हमको इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था तो देख लेते। विक्रमोर्वशी एक नाटक है जो खालिस्तान है। आपको पता है कुमार संभवम, विक्रमोर्वशी, यह सब कालिदास की रचनाएं हैं, तो कालिदास की यह नाटक है। तो आप लोग ऐसे भी क्वेश्चन गलत मत कीजिएगा बच्चों। अब जो है बहुत ही सिंपल जी के पूछा जाता है। तो आप लोग अगर हमसे रेगुलर बने हुए हैं तो आप लोग अब जो है यहाँ पर मेरिट लिस्ट में आने वाले हैं। तो सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा था? तो कोविड से नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था। तो क्या है, कोविड नाइन्टीन काल के दौरान औपचारिक क्षेत्र में रोजगार को बढ़ावा देने के लिए, रोजगार के नए अवसरों को सृजन को प्रोत्साहित करने के लिए आत्मनिर्भर भारत पैकेज 2.3.0 के तहत केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित योजना का नाम कौन सा था? तो आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना। क्या होगा सर? यहाँ पर option number B right answer था। और यह क्या था? आत्मनिर्भर भारत योजना था। क्या आपको समझ में आ रहा है क्या? अगर आ रहा है तो मुझे एक बार थम्स अप कर दीजिए कि हाँ सर हमें सेशन समझ में आ रहा है। तो जल्दी से हम भी, हमें भी ऐसा लगेगा कि हाँ बच्चों को सेशन समझ में आ रहा है। जल्दी से मुझे बताइए क्या सभी बच्चे जुड़े हुए हैं, और जुड़े हुए तो सेशन को शेयर जरूर करना है बच्चों।
चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपका, भारत की सबसे बड़ी खुली कास्ट तांबे की खान कौन सी है? तो यह तो सर मलाजखंड खान। जो आपका कापर कहाँ मिलता है सर? तो कापर सबसे ज़्यादा कहाँ से मिलता है? तो मलाजखंड। और मलाजखंड कहाँ स्थित है? तो सर मलाजखंड बालाघाट में स्थित है। क्या आपको समझ में आ रहा है क्या? बिल्कुल आ ही जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर बच्चा देखिए, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है जिन्होंने 3 जनवरी 2021 में पदभार ग्रहण किया था? तो यह थे मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद रफ़ीक। कौन थे सर? मोहम्मद रफ़ीक थे। क्या आपको समझ में आ चुका है क्या? बिल्कुल आ चुका है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था आपसे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, चलिए करावती क्या है? बिल्कुल वेरी गुड बच्चों। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? बिल्कुल देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। तो क्वेश्चन पूछा गया था आपका, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 10वीं शताब्दी ईसा पूर्व में लिखी गई वामस्थाप कसनी खालिस्तान की एक टिप्पणी थी। तो यह थी महावंसा। किसकी थी सर? महावंसा की थी। बहुत ही अजीब टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पर कैलाश नाथ काटजू वर्ष दो हज़ार संतानवे में प्रदेश के खालिस्तान मुख्यमंत्री बने थे। तो यह तीसरे बने थे। कौन से था? थर्ड नंबर के बने थे, तीसरे नंबर के बने थे। चलिए फिर आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया था? तो आपसे आपके जीके को जीके कितने पूछा गया था सर? 50 मार्क्स का आपसे जीके पूछा गया था। कितना सर? 50 मार्क्स का। तो 46 क्वेश्चन तो हमने कंप्लीट कर ही दिए। उसके बाद देख लेते हैं चिल्का झील। बिल्कुल सर चिल्का झील उड़ीसा में है, हमने आपको बताया था। और हमने आ यह जीके तो बहुत ही शानदार तरीके से पूछा गया था। क्या है सर? उड़ीसा में है, तो पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ती इसको तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, दिसंबर 2020 में घोषित पंडित दीनदयाल उपाध्याय दूरसंचार कौशल उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित करने आ, करने के लिए सर्वप्रथम किसे चुना गया था? तो यह चुना गया था श्रीनिवास कर्मण। किसे sir? Option number A Srinivas Karman को चूज किया था। चलिए बच्चा बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, किस स्थान को मध्य प्रदेश का डेट्राइट कहा जाता है? तो यह प्रीतमपुर, आपको पता ही होगा, हर बच्चे को पता होगा अगर वह गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर? नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में सर्वाधिक सोयाबीन मिलता है? तो मालवा क्षेत्र। कौन सा सर? मालवा क्षेत्र में। चलिए उज्जैन वाले मालवा क्षेत्र वाले मिलता है बच्चा, इसे आप पूर्वक करना था। तो लास्ट क्वेश्चन जो है जीके का कौन सा है? तो लास्ट क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, दिसंबर 2020 में प्रतिष्ठित टाइम मैगजीन द्वारा निम्नलिखित में से किस, किसे किड ऑफ द ईयर के रूप में नामित किया गया था? तो गीतांजलि राव को किया गया था। किसे सर? गीतांजलि राव। अगर आप सभी सभी विद्यार्थियों का ऑप्शन नंबर बी आ रहा है तो बिल्कुल सही प्रयास। क्या होगा सर? गीतांजलि राव। चलिए अब देखिए साइंस के, अभी जो है अपने जीके क्वेश्चन कर लिया है, अब हमें 100 जो है यहाँ पर साइंस के क्वेश्चन करना है। कितने सर? 100 क्वेश्चन करना है। तो एक बार सभी विद्यार्थी सेशन को शेयर कर दीजिए। अब साइंस का Pattern देख लीजिए कि साइंस का Pattern कैसा पूछा गया था।
जल्दी से मुझे थम्सअप कर दीजिए। क्या आप लोग जुड़े हुए हैं बच्चा हमसे? अगर जुड़े हुए हैं तो मुझे थम्सअप जरूर करिएगा कि हाँ सर हम लोग जुड़े हुए हैं। आठ बजे भी मैं आपकी क्लास लेने वाला हूँ बच्चा, तो परेशान मत होइएगा आप लोग। यह मेरा मकसद ही ऐसा है कि मैं आपको बता दूं कि हाँ इस पैटर्न पर आपको तैयारी करना है, इस वे की ओर जाना है। तो इस देखिए वे देखिए, और हमारे जो आपको क्वेश्चन करवा रहा है बच्चा वह देख लीजिए। बहुत से बच्चे कमेंट्स कर रहे हैं कि सर आप लोग इजी क्वेश्चन करवाते हैं। बच्चा पैटर्न देख लीजिए आप लोग, एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन ही मैं अभी करवा रहा हूँ। इसलिए यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है सर, यहाँ पर आपको निशान पहले से लगा दिख रहा है। देखिए बढ़ते कपास के लिए सबसे प्रयुक्त मिट्टी का प्रकार क्या है, तो काली मिट्टी है। कौन सी सर? काली मिट्टी। और काली मिट्टी अधिकतर कहाँ पाई जाती है, तो महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में काली मिट्टी अधिकतर पाई जाती है। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था यहाँ पर A L two S O four three की ट्वाइस लवण में एल्यूमिनियम आयन की ऑक्सीकरण अवस्था क्या थी, तो यह थी प्लस तीन। कितनी थी सर? प्लस तीन थी। चलिए देखते हैं, अगर आप लोग इन्हें नोट डाउन करेंगे बच्चा तो आपके लिए ही बहुत ही अच्छा होगा। देखिए एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए। मैं चाहता हूं कि आप लोग सभी विद्यार्थी जो यहाँ पर पढ़ने के इच्छा रखते हैं, जिन्हें एग्जाम क्वालिफाई करना है, जिन्हें अपने पेरेंट्स का नाम और अपने नाम जो है अच्छे उस मुकाम पर लाना है, तो वह मेहनत कर रहे हैं हमारे साथ यहाँ पर बने हुए रह के। चलिए तो आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो देखिए सर उच्च तापमान के मापन के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है, तो यह किया जाता है सर पायरोमीटर। चलिए गुड मॉर्निंग बच्चा, गुड मॉर्निंग। चलिए साइंस के क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आते हुए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था सर, तो सॉल्टिंग खालिस्तान के संरक्षित करने का एक सामान्य तरीका है, तो यह मछली का। ठीक है बच्चा, मछली और मछली सॉल्ट्स कैसे लेती है, तो सर गल गिल्स से लेती है। सर न्यू सिलेबस सेम होगा, बिल्कुल बच्चा सेम होगा सिलेबस, सिलेबस में कोई दिक्कत नहीं आएगी। जो सिलेबस पहले दिया था वही सिलेबस अभी रहने वाला है। और पैटर्न देख लीजिए, इसी पैटर्न पर आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो देखिए बच्चा यह क्वेश्चन क्या था, यदि पृथ्वी पर किसी व्यक्ति का द्रव्यमान 100 केजी है तो चंद्रमा पर उस व्यक्ति का द्रव्यमान कितना होगा। बच्चों अगर आपने मेरी कल वाली फिजिक्स की क्लास नहीं देखा है तो जाकर कल वाली क्लास देख लीजिएगा। As a T same to same question कराया मैंने। तो सर मैंने क्या बताया था, एक बटे दस होता है। तो क्या द्रव्यमान नहीं बताया था बच्चा, मैंने भार बताया था। क्या बताया था? भार बताया था। द्रव्यमान तो एज it is रहता है, द्रव्यमान साठ के जी है तो साठ के जी ही रहने वाला है। भार आपका चेंज होता है। अगर पृथ्वी पर साठ रहता तो आपका चंद्रमा पर कितना होता था, तो चंद्रमा पर दस होता। तो क्या आपको समझ में आ रहा है क्या? चलिए अगर आप लोग यहाँ पर हमारी क्लासेस लगाते हैं तो भरोसा रखिए हम आपको मेरिट में जरूर लाएंगे। चलिए देखिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा हाइड्रा खाली हाइड्रा पर लागू नहीं होता, तो काशी भी संचार जो है हाइड्रा पर लागू नहीं होता, बाकी जो सब दिया था वो लागू होता है। मैंने पहले आपको बताया था कि नहीं पर आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखेंगे। सभी बच्चे क्या है विशेष भूल जाते हैं जो आपका नहीं पूछा गया है और है लगा के आ जाते हैं और बाद में देखते हैं सर हमने गलती कर दिया है। अब आप लोग गलती करेंगे क्या? नहीं सर, अब हम लोग गलती नहीं करेंगे। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, पित्त बाइल निम्नलिखित कोशिकाओं से कोशिकाओं से किसके द्वारा स्रावित होता है, तो यह है हेपो हेपेटोसाइट्स। किसके द्वारा? हेपेटोसाइट्स के द्वारा होता है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो देख लेते हैं बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था। तो स्क्रीन पर क्वेश्चन आ चुका है, क्या क्वेश्चन है सर देख लेते हैं हम लोग। तो यह क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, प्रेरित विद्युत धारा उस समय सबसे अधिक पाई जाती है जब कॉयल की गति की दिशा चुंबकीय क्षेत्र के पर होती है। तो यह होता है सर 90। कितना होगा सर? 90, 90 डिग्री पर होता है। क्या आपको समझ में आ रहा है? अगर आ रहा है तो मुझे थम्सअप भी जरूर कितने करते जाइएगा कि हमें हमें समझ में आ जाए कि, कि कौन कौन स्टूडेंट हमसे जुड़ा हुआ है। ठीक है बच्चा, किन्हें जिन स्टूडेंट को यहाँ पर सिलेक्शन लेना है वह तो हमसे जुड़ा रहेगा ही रहेगा। चलिए तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य आवृत्ति और वेग को जोड़ने वाला संबंध खाली स्थान है। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछा गया था गाइस। वेग बराबर क्या होता है सर? आवृत्ति मतलब फ्रीक्वेंसी गुणित त्वरण, तरंग दैर्ध्य। ठीक है गाइस, वेवलेंथ गुणित फ्रीक्वेंसी होता है। अगर यहाँ पर जो है विद्यार्थी नया होगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैं आपको विशेष बात बता दूं, मैंने फिजिक्स की शाम में क्लास प्रारंभ कर दिया है। सेम क्वेश्चन आपको मिलेगा बच्चों, कोई क्वेश्चन बाहर जाएगा नहीं यहाँ से। लाइकेन जो है इसे इसे बने होते हैं, तो लाइकेन आपको पता है कवक और शैवाल के बीच की कड़ी माना जाता है। किसे सर? लाइकेन को माना जाता है। बहुत ही ईजी पैटर्न पर क्वेश्चन पूछे गए थे बच्चा। अगर आपने हंड्रेड प्लस नहीं लाया होगा तो आपको फिर मेहनत करने की जरूरत है। तो देखिए तत्व थोरियम का परमाणु भार, ये कोई क्वेश्चन है बच्चा? 90 होता है। चलिए ये कोई क्वेश्चन पूछा है, ANM वाले स्टूडेंट को बोल दूं मैं कि यह क्वेश्चन है क्या आपके एग्जाम के लाइफ का क्वेश्चन नहीं है बच्चा, ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है। अगर आप ट्वेल्थ में भी पढ़े होंगे तो आप लोग इसे गलत नहीं करेंगे। सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, 10 वाट पावर वाली एक भाप स्त्री द्वारा प्रति सेकेंड में खपत लाने वाली ऊर्जा क्या है? तो कितने हैं सर, यहाँ पर कितना दिया है 50 जूल, इसका राइट Answer होगा। क्या होगा सर? 50 जूल होगा, प्रति सेकंड में पूछा गया है, इसलिए क्या होगा सर आपका क्या होगा यहाँ पर क्या होगा 50 जूल होगा। देखिए मैंने पावर वाला जो है यूनिट आज ये कल वाली क्लास में बताया था, कल 7 बजे जिन स्टूडेंट ने क्लास लिया होगा तो इसको आप लोग सही कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है सर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया था, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। उस गैस को पहचान करें जो सूर्य के प्रकाश में उपस्थित उपस्थित में स्टार्च तैयार स्टार्च तैयार करने के लिए पौधे द्वारा उपयोग में लाई जाती है। क्वेश्चन आपसे घुमा दिया है बच्चों, क्वेश्चन घुमाकर पूछा गया है, बट Answer तो एक ही होगा सर। क्वेश्चन घुमाए चाहे ना घुमाए, Answer तो एक होगा, कार्बन डाइऑक्साइड गैस। आपको पता है सूर्य प्रकाश में जो गैस उपयोग में लाई जाती है कौन सी है सर? कार्बन डाइऑक्साइड है। तो क्वेश्चन आपको घुमा दिया है और आपको ऐसे तय घूमे घूमना नहीं है, अब हमको क्या करना है सर, सही प्रयास ही करते रहना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया सर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया था दी गई विकल्पों में से गैर विद्युत अपघट्य की पहचान करें। तो चीनी विलयन इसका राइट Answer होगा। क्या होगा सर? चीनी विलयन। अगर आपका प्रयास ऑप्शन नंबर बी था तो बिल्कुल सही प्रयास था। चलिए बढ़ते बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्या नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था सर, तो देख लीजिए, अपने मांस के लिए विशेष रूप से पाए गए चिकन को खालिस्तान के रूप में जाना जाता है, तो इसे बॉयलर चिकन कहा जाता है। क्या कहा जाता है सर? बॉयलर चिकन कहा जाता है। चलिए बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो क्वेश्चन पूछा गया था सर देख लीजिए, उल्लू के पास कुछ अन्य पक्षियों की तुलना में बहुत अच्छी रात्रि दृष्टि होती है। आपको पता है उल्लू जो है रात रात में तो दिखते नहीं आपको, नाइट में ही दिखते हैं, नाइट विजन में दिखते हैं। तो इसका आपको रीज़न क्या क्या कहा है इनने देखना है। तो इसका Answer होगा उनकी आंखों में शंकु की तुलना में राड की संख्या अधिक होती है। ठीक है बच्चा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट Answer है। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? अगर आ रही होगी तो सेशन को शेयर जरूर करेंगे बच्चा। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो बिल्कुल बता दूं मैं नेक्स्ट क्वेश्चन, उन जीव की पहचान करें जो वायु जीवीय श्वास लेते हैं। तो क्या होगा सर? पुरुष। क्या होगा? पुरुष इसका राइट Answer होगा, जो वायुजीवीय सांस लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो देखते हैं हेली धूमकेतु छिहत्तर वर्षों में दिखता है। आपको पता है, आप जैसे साइंस की बुक खोलेंगे तो बिल्कुल आप लोग को एक ब्रह्मांड का जो है ब्रह्मांड, जो ब्रह्मांड क्या है टॉपिक है, उससे क्वेश्चन है यह पूछा गया था। क्या होगा सर? यहाँ पर हेली धूमकेतु होगा, बिल्कुल सही प्रयास है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो यह तो सर आपको पता ही है और हमको भी पता है कि जो है आपका कौन सा वह नियम जिसके अनुसार दो पिंडों के बीच में संचाल संचालक से होकर जाने वाला विद्युत विद्युत धारा दोनों बिंदुओं के विभवांतर के सीधे अनुक्रमानुपाती होती है। तो V is equal to I R आपको पता है बच्चा कि क्या होता है सर, तो बिल्कुल सर यहाँ पर ओम का नियम होता है। क्या है यह? ओम का नियम है। चलिए बढ़ते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है। तो देखिए ग्लूकोज का आधु अनुभाविक सूत्र क्या है, तो ग्लूकोज का तो आपको पता है गाइस सी एच टू ओ होता है। ग्लूकोज का सूत्र क्या होता है सर? अनुभाविक सूत्र सी एच टू ओ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है सर, देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। प्लाज्मिड वेक्टर के साथ एंटीबायोटिक प्रतिरोध जीन की लीकिंग खालिस्तान की खोज के साथ संभव हो जाती है। तो डीएनए इसका राइट Answer होगा, डीएनए लाइगेज। क्या होगा सर? डीएनए लाइगेज। तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा गया है बच्चों। तो आप लोग जो है अब जो मेहनत कर रहे हैं मेरे साथ, जो हमारा साथ दे रहे हैं यहाँ पर, और अपने माता पिता का नाम रोशन करेंगे, करना चाहने वाले स्टूडेंट हमारे साथ जुड़ जाइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर, निम्नलिखित में से कौन सा एक अल्प विकसित अंग नहीं है? तो क्या है सर? पत्तियां जो है यहाँ पर अल्प विकसित संग अंग नहीं है। बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछा गया था। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो देखिए बच्चा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया था, पेंटा परमाणविक अणु सीसीपी जाइलक में क्रिस्टलीकृत होता है, एक एकक कोष्ठा में कितने परमाणु उपस्थित होते हैं? तो यह कितने होते हैं सर? ट्वेंटी, बीस को होते हैं। इसे ध्यानपूर्वक आप लोग कर लेना था बच्चा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ठोस से गैस का रूपांतरण किसमें होता है? तो यह होता है ऊर्ध्वपातन ऊर्ध्वपातन। मैंने कल वाली ही क्लास में क्वेश्चन करवाया था, जाकर आप लोग जो स्टूडेंट ने नहीं देखा है तो आप पर जाकर जाकर जो है फिजिक्स की क्लास देख लीजिएगा। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्रिया नाइट्रेट को नाइट्रस ऑक्साइड और नाइट्रोजन गैस के रूप में परिवर्तन करता है? तो वी नाइट्रीकरण है। कौन सा सर? वी नाइट्रीकरण, मतलब ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर था। क्या सभी बच्चों ने सही कर पाए क्या? जिन स्टूडेंट ने सही कर पाया है तो यहाँ पर उनके मार्क्स जो है इंक्रीज होने वाले हैं। देखिए, व्यक्ति को एक नाम देने की प्रणाली को खालिस्तान कहा जाता है, तो यह यूनोमल नामकरण कहलाता है। यूनोमल नामकरण कहलाता है। क्या सभी बच्चे बिल्कुल सही कर, प्रयास कर पाए होंगे? बच्चा इसे मैं फास्टली इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर Answer आपको दिख रहे हैं। रिवीजन कीजिएगा कि आप, मैं जो पैसे पढ़ा रहा हूँ आप लोग वह पढ़िएगा, उसके बाद रिवीजन कीजिएगा, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ सर लेवल एग्जाम का इस तरीके से था, आप हमें इस तरीके से पढ़ा रहे हैं और हम लोग सही पढ़ रहे हैं। ऐसा नहीं बच्चा कि आपने जो पढ़ा है वह क्वेश्चन में आए नहीं, तो मैं चाहता हूँ कि ऐसा नहीं हो, इसलिए मेरा मकसद यही था कि आपको यह क्वेश्चन दिखा दूँ कि इस क्वेश्चन इस पैटर्न पर पूछे जाते हैं। निम्नलिखित में से किस ग्रह को के चार वलय नहीं होते हैं? देखिए, अरुण में भी होते हैं, बृहस्पति में भी होते हैं और शनि में भी जो है वलय होते हैं, नहीं होते किसमें? मंगल में। जो लास्ट के ग्रह दिया है बच्चा उसमें क्या होते हैं? वलय पाए जाते हैं। और जो पहले के ग्रह है मतलब बृहस्पति के पहले वाले ग्रह में वलय नहीं पाया जाता, यह आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है सर? तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था। तो निम्नलिखित में क्या पानी में प्रदूषण को इंगित करता है? तो यह करता है बच्चों बीओडी की मात्रा, बीओडी की मात्रा जो है यह इंगित करती है। चलिए आठ बजे फिर से मैं आपके सामने आने वाला हूँ, क्वेश्चन लाऊंगा, क्वेश्चन पैटर्न आपको उसमें कमेंट्स करके बताना है। चलिए अगर आपको यह सेशन पसंद आ रहा होगा बच्चों तो लाइक जरूर कीजिएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया सर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। चलिए इसके बाद मैं साइंस का पोर्शन भी लाने वाला हूँ, जो आपकी हमारी रेगुलरली क्लास रहती है वह तो हम लोग कंप्लीट करने ही वाले हैं। चलिए सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए, अधिक से अधिक विद्यार्थी एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए। चलिए सर क्या है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक पारिस्थितिकी तंत्र में पदार्थ के अनुचक्रण में सहायक होता है? तो यह होता है सर अपघटक। कौन सा होता है सर? तो अपघटक इसका राइट Answer होगा। क्या सभी बच्चे यहाँ पर समझ पाए क्या? बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था सर, एक मशीन एक मशीन एक ऐसी चीज है जो एक बल को परिवर्तित करती है और खालिस्तान बनाती है, तो यह जो है काम काम बनाती है, काम को आसान बनाती है। क्या है सर? काम को आसान बनाती है। ऑप्शन नंबर बी उसका राइट Answer था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था यह खाद्य श्रृंखला में प्रदूषक में प्रवेश की प्रक्रिया को खालिस्तान के रूप में माना जाता है, तो यह जैव संचायक के रूप में माना जाता है। क्या है सर? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट Answer होगा। चलिए क्या आपको सेशन समझ में आ रहा है बच्चों? सेशन समझ में आ रहा है तो थम्स अप जरूर कीजिएगा मुझे, ताकि हमें समझ में आ जाए कि हाँ आप हमसे जुड़े हुए हैं। तरल दाब की मात्रा खालिस्तान है तो इसकी गहराई के व्युत्क्रमानु होती है। क्या होती है? इसकी गहराई के व्युत्क्रमानुपाती होती है। चलिए इजी क्वेश्चन पूछा गया था बच्चों, फिर भी आप लोग जो है हंड्रेड प्लस मार्क्स नहीं ला पाते। अब जो है आप लोग हंड्रेड प्लस मार्क्स लाएंगे अगर आप जो है हमारे साथ बने हुए हैं। लोहे की मिश्र धातु स्टेनलेस स्टील बनने के लिए प्रयुक्त होने वाले दो धातुओं की पहचान करें। तो यह है आपका सीआर और निकिल। चलिए बढ़ते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था? तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था डी दूरी के साथ भिन्न सूर्य और पृथ्वी के बीच के गुरुत्वाकर्षण जी का मान होगा। तो यह था करेक्ट Answer आपको दिया हुआ था। क्या सर? जी समानुपाती होता है आपका, क्या होता है सर? वन बाई डी स्क्वायर के। तो क्या होगा सर? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट Answer होगा। क्या सभी विद्यार्थियों को समझ में आ रहा है क्या? चलिए गुड मॉर्निंग, यहाँ पर राजेश जी गुड मॉर्निंग। चलिए बढ़ते हैं सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था? तो सर नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था परजीवी अपना पोषण खाली स्थान से प्राप्त करते, तो यह होगा परिचारक से। किससे सर? परिचारक। आपने सही प्रयास किया होगा तो बिल्कुल सही प्रयास किया है। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, देखिए जो जीव कम से कम समान है उन्हें इसके अंतर्गत समूहबद्ध किया जाता है। तो यह है जगत। जगत के अंदर किंगडम फाइलम में इन्हें जो है वर्गीकृत किया जाता है। Sir ji N M nursing selection test और होगा क्या? बिल्कुल बच्चा और होने वाला है। जो आपने एग्जाम दिया था 2000 जो है 20 का एग्जाम दिया था, अभी 2021 की तो कोई भी वैकेंसी नहीं आई है, कोई भी फॉर्म नहीं निकला है, तो इसके बाद जो है आपका निकलने वाला है। इसलिए ही तो बच्चा मैं आपको पढ़ा रहा हूँ बच्चों, ठीक है। चलिए वैकेंसी नहीं रहती तो हम लोग रेगुलरली क्लास क्यों लगाते हैं आपके लिए, यह थोड़ा सोच लीजिएगा। तो आप लोग जो है मेहनत कीजिएगा, अगर अभी से मेहनत करेंगे तो आपको सफलता मिलने वाली है। चलिए जैविक प्रौद्योगिकी निम्नलिखित में से सभी में इसका उपयोग पर आता मतलब पाता है सिवाय किसके? तो बाह्य क्षेत्र में सीमित प्राणी की समस्याओं का अध्ययन। तो क्या होगा सर? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट Answer होगा। क्या सभी बच्चे यहाँ पर समझ पाए क्या? बिल्कुल समझ में आ रहा होगा आप सभी विद्यार्थियों को। पैटर्न देख लीजिए बच्चा, किस पैटर्न पर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। जब ऊर्जा का एक रूप दूसरे रूप में परिवर्तित होता है तो कुल ऊर्जा कितनी होगी? तो वह क्या रहेगी सर? स्थिर रहेगी। क्या सर? स्थिर रहेगी। देखिए अगर जो है कट ऑफ कितना रहेगा, रिजल्ट कब आएगा, आपको पता है बच्चा सीटें कितनी है। अगर आप लोग के नंबर जो है अच्छे हैं, अच्छे मार्क्स हैं कि हाँ सर हमारा सिलेक्शन हो सकता है, तो आप लोग पढ़ाई करना छोड़ दीजिए। अगर आपके मार्क्स जो है कम है तो आप लोग कट ऑफ की ही चिंता मत करें, कट ऑफ पीछे नीचे नहीं गिरने वाला है, सीटें बहुत कम है, मैं पहले ही बता दूँ आपको। चलिए जब एक रंगीन तरल एक्स की आ, वो वीडियो मिल जाएगा बच्चों आपको कट ऑफ का, कैसे कट ऑफ जो है कितना कट ऑफ रहने वाला है। चलिए क्वेश्चन देख लीजिए, पहले कौन सा क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो जब एक रंगीन तरल को पाउडरीकृत समुद्री सेल के साथ मिलाया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, तो चूर्ण चूना पानी को दूधिया रंग में परिवर्तित कर देती है। तो यह है तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। कौन सा है सर? तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है। अगर आपने ऑप्शन नंबर ए प्रयास किया है तो बिल्कुल सही प्रयास किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कनिनिका मतलब प्यूपल्स का आकार किसके द्वारा नियंत्रित होता है? तो यह होता है परितंत्रिका के द्वारा। किसके द्वारा? परितंत्रिका के द्वारा होता है, आइरिस के द्वारा होता है। चलिए good morning Santosh ji, good morning, good morning, very good morning बच्चा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है सर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था एक ग्राम पदार्थ के पूर्ण दहन के दौरान नियुक्त ऊर्जा का मात्रक है, तो यह है कैलोरी। कौन सा है सर ऊर्जा का मात्रक? तो कैलोरी है। क्या आप सभी सही कर पाए हैं? अगर आप लोग फिजिक्स की क्लास देख पाते हैं हमारी तो आप लोग जरूर से जाकर देख लीजिएगा बच्चा। यहाँ पर महत्वपूर्ण सेशन हो रहा है आपके लिए। मैं प्रीवियस ईयर जो अभी जो क्वेश्चन पूछा गया सात दिन पहले की एग्जाम का पेपर है बच्चा यह, जो मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करवा रहा हूँ। इसके बाद मेरी पुनः आपकी क्लास लगती है आठ बजे। आपको पता है कि सर हमसे आठ बजे जुड़ जाते हैं। PNST क्लास कब से लगेगी? तो बच्चा यहाँ पर बता दूँ मैं, PNST क्लास जो आठ बजे से लगने वाली है आपकी, साइंस की क्वेश्चन मैं करवाता हूँ। यह जो है क्वेश्चन आपका एनालिसिस करवा रहे हैं हम लोग पेपर का, ठीक है बच्चों। तो देखिए हम मैं बताना चाहता हूँ इस जो है क्वेश्चन की पैटर्न देख लीजिए, इस पैटर्न पर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, जल विद्युत पावर स्टेशन में ऊर्जा परिवर्तन है, क्या है? यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा। आपको बताना है था कि यहाँ पर कौन सा स्टेशन में क्या परिवर्तन होता है, तो यहाँ पर यांत्रिक जो मैकेनिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में परिवर्तित होती है। सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन पूछा गया था बच्चा, यह तो नॉर्मली बच्चा पढ़ता ही है। ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र पूछा था तो C A O C H two होता है। क्या सब सी एल होता है बच्चों, क्या होता है? C A O C L two होता है। क्या सभी बच्चे यहाँ पर सही कर पाएगा? बिल्कुल, अगर आप हमसे पढ़ा हुआ है तो जिन विद्यार्थियों ने यहाँ पर हमसे पढ़ा है तो बिल्कुल वह सही जरूर कर पाएगा। बद्धता प्रोटीन में मौजूद होती है, तो यह होती है पेप्टाइड के रूप में। किसके रूप में? पेप्टाइड के रूप में होती है। तो क्या, चलिए गुड मॉर्निंग निकिता जी, आप अगर स्टूडेंट हमसे जुड़े हुए हैं तो आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है, सभी बच्चे यहाँ पर जुड़े रहिएगा। चलिए दीप्ति जी, कल शाम में फिजिक्स क्लास लग गई थी, थोड़ा जो है नेटवर्क का इशू था तो मैंने वो क्लास अपलोड कर दिया था। मैं चाह मैं यह नहीं चाहता कि आप कोई क्लास भी मिस करें और आपका जो है कोई नुकसान हो। चलिए क्लास मैंने अपलोड कर दिया था फिजिक्स की। निम्नलिखित में से क्या एक दिष्ट मात्रक नहीं है? तो क्या है सर, समय जो है यहाँ पर एक दिष्ट मात्रक नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको सॉल्व करने वाला था, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक परिपथ में विद्युत धारा 0.1 सेकेंड में पाँच दशमलव जीरो ए से लेकर जीरो दशमलव जीरो ए तक, मतलब एंगस्ट्रॉन तक गिरती है। यदि 20 वाट की औसतन वोल्ट प्रेरित होता है तो परिपथ में परिपथ में स्वप्रेरित का अनुमान होगा। तो यह था चार आवर। क्या होगा सर? चार आवर। समय पूछा गया था आपसे, तो कितना होगा सर? चार आवर। अगर यह क्वेश्चन आपको सॉल्व करवाना है, अगर यह क्वेश्चन आपसे नहीं बनता, साल कितने बजे लगती है सर? चलिए देखिए मैं आपको बता दूं, क्लास का टाइमिंग मैंने जो है वह दे भी रखा है। आप जो है मॉर्निंग आठ बजे आइए, जी हाँ सर मॉर्निंग आठ बजे, कहाँ? Samadhanstudy पर आइए। और इवनिंग सात बजे, कितने बजे? शाम को सात बजे जरूर से आइएगा। क्लास बिल्कुल शानदार होती है। अगर देखिए फिर न्यूमेरिक का क्वेश्चन पूछा गया, हाँ सर बिल्कुल न्यूमेरिकल्स का कुछ बच्चों मैं इसलिए जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि मेरी आठ बजे अभी क्लासेस है और मुझे और आपको पचास क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करना है, मतलब आज ही यह क्वेश्चन मुझे सॉल्व कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर अगर ऐसे क्वेश्चन आपको बनाना है तो शाम वाली फिजिक्स की क्लास को सभी विद्यार्थी ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया? तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन सा अंग खुद को पुनः उत्पन्न करता है। तो जो लीवर है, जो यकृत है, जो खुद को क्या करता है, जो है यहाँ पर खुद को क्या है बनाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बच्चा, दरवाजा का खुलना खाली स्थान का उदाहरण है। तो यह था संपर्क बल का। किसका है सर? संपर्क बल का था। और आप लोगों ने क्या किया है? बिल्कुल इसका सही प्रयास किया होगा अगर संपर्क बल किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर? डीएनए की अपेक्षित कर, अपेक्षित करने के लिए किस रसायन का उपयोग किया जाता है? तो यह होगा शीतित एथिनॉल, इसका राइट Answer होगा। चलिए क्या होगा सर? शीतित एथिनॉल। चलिए सभी बच्चा एक बार क्लास को शेयर कर दीजिएगा। इसके बाद मेरी जो है बायोलॉजी और आपकी क्लास प्रारंभ होने वाली है, तो आप सभी विद्यार्थियों को चाहूँगा कि यह सेशन को अधिक से अधिक शेयर करें। चलिए, एक कोशिका में व्युत्पन्न ऊर्जा का उपयोग करते हुए एक जीवित कोशिका झिल्ली के माध्यम से निम्न में से उच्च सांद्रता की और एक पदार्थ की गति खालिस्तान के रूप में जानी जाती है। तो यह होगा एक्टिव ट्रांसपोर्ट। क्या होगा सर? एक्टिव ट्रांसपोर्ट आज सभी विद्यार्थियों को आया होगा, तो बिल्कुल सही प्रयास आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर? तो क्विंडन निम्नलिखित सभी के उत्पादन के लिए नियोजित प्रकार प्रक्रिया है सिवाय किसके? तो सिवाय दही के, यह होगा राइट Answer क्या सर? सिवाय दही के, बाकी सबका है इसकी जो है प्रक्रिया का नियोजन में भाग लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था सर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया था बिल्कुल बेहतरीन तरीके से, समान तापमान पर गैस पर उसके क्वथनांक पर द्रव में एक केजी के रूप में हेतु आवश्यक ऊष्मा की मात्रा होती है। तो यह होती है गुप्त उष्मी उष्मीकरण की गुप्त ऊष्मा। तो option number C right answer था। तो क्या सभी बच्चे यहाँ पर सही कर पा रहे हैं क्या? बिल्कुल, अगर आप हमसे पढ़ रहे हैं तो बिल्कुल आप गलतियाँ नहीं करेंगे। जिन स्टूडेंट ने हमारी जो है जो स्टूडेंट हमसे क्लास लिया है ANM वाली, तो वह बच्चों के अच्छे मार्क्स आए, हंड्रेड मार्क्स लिया है, किसी ने नाइन्टी मार्क्स लिया है, किसी विद्यार्थी ने नाइन्टी प्लस मार्क्स लिया है। अगर आप लोग हमसे बने रहते हैं बच्चा तो आप जो है सिलेक्शन जरूर से लेंगे। चलिए, टेरिडोफाइट के पुरुष लिंग अंग का नाम क्या है? तो यह होगा एथेरिडिया, एथेरिडिया इसका होगा। चलिए चलिए मुझे थम्सअप कर दीजिए, क्या आप लोग को सेशन समझ में आ रहा है क्या? आपको जो है यह इसी पैटर्न पर क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए, कथन जो उपयोग के अनुपयोग के सिद्धांत को सबसे अच्छी तरह से वर्णित करता है। सर सुबह आठ बजे और शाम को सात बजे, बिल्कुल बच्चा सुबह आठ बजे और शाम को सात बजे। चलिए इसका राइट Answer क्या होगा सर? तो देखिए, बड़े पैमाने पर उपयोग किए जाने वाले शरीर के हिस्से मजबूत और बड़े होते हैं और जिनका उपयोग शोषण या बिगड़ने के लिए नहीं होता है। चलिए, मेरा मकसद यही है कि आप इस पैटर्न पर पढ़िएगा बच्चा, इसलिए मैंने ये क्लास लाया है आपके लिए। सर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है सर? तो देखिए दो सौ के पर N N A two S O four जलीय विलयन का पीएच मान क्या होगा? तो क्या होगा सर? यह होगा आपका न्यूट्रल, मतलब क्या होगा सर? उदासीन। क्या होगा? बिल्कुल आपका सात होगा पीएच मान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया सर? न्यूमेरिक आ चुका है बच्चा आपके सामने। तो न्यूमेरिक क्या पूछा गया था सर? वह माध्यम जहां ध्वनि की चाल 340 मीटर पर सेकंड है, उसी माध्यम में एक मिनट में ध्वनि कुल कितनी ऊर्जा तय करेगी? सर आप PNST की क्लास एक बार ही होती है क्या? नहीं बच्चा, दिन में दो बार होती है PNST वाले स्टूडेंट और जो भी स्टूडेंट यहाँ पर अपनी एग्जाम की प्रिपरेशन करता है। एक बात विशेष रूप से बता दूं, Answer आपको बता दूं पहले। देखिए अगर आप लोग इस फील्ड में जाना चाहते हैं तो बहुत ही कम कंपटीशन है बच्चा। अगर आप लोग रेलवे में जाए, एसएससी में जाए, बैंक में जाए, करोड़ों लाखों फॉर्म जाते हैं, पर यहाँ ये जो आपने फील्ड चूज़ किया है यहाँ पर बहुत कम भी फॉर्म जाते हैं और बहुत ही कम ही कट ऑफ जाता है और बहुत ही कम विद्यार्थी मिलते हैं। तो इसलिए जो है आप लोग अपने ही फील्ड में जाइए, अपने ही फील्ड में कुछ अपना अच्छे से नाम कमाइए। इसलिए मैंने आपके फील्ड को लेकर ही यहाँ पर क्लासेस बनाया है। आप मैं रेलवे भी बना सकता था, मैं आपके लिए एसएससी भी बना सकता था, बट नहीं, आप आप सभी बच्चों के लिए यहाँ पर रेगुलर क्लासेस लाने का मकसद यही है कि आपको अभी हमें सफलता दिलाना है। विद्युत धारा को जिस उपकरण की मदद से मापा जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो एम, जो आपका एम्पियर एमीमीटर कहा जाता है। क्या सर एमीमीटर? अगर आपका प्रयास आया है तो बिल्कुल सही प्रयास था और बहुत ही शानदार प्रयास किया है सभी बच्चों ने। चलिए देखिए है यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है सर, निम्नलिखित में से कौन उपधातु का एक उदाहरण है? तो यह होगा एसआई। क्या होगा सर? एसआई इसका सही Answer होगा अगर आपने प्रयास किया था तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया सर? तो नेक्स्ट क्वेश्चन है निर्मोचन या माउडिंग एक प्रक्रिया है जो निम्नलिखित में से किस फाइला से संबंधित है? तो यह है आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा मैं आपको जो है यहाँ पर फाइलम वाले क्वेश्चन करवा दी कर रहा करवा रहा था बच्चा, अभी मैं आपको फाइलम वाले ही क्वेश्चन करवाऊंगा जीव विज्ञान में, तो आप लोग वह जाकर भी जरूर देख लीजिएगा। सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, संघनन की प्रक्रिया के बाद तरल एक वाष्प के रूप में खालिस्तान वाष्प के रूपांतरण खालिस्तान के रूप में किया जाता है, तो यह होता है आसवन। क्या होगा सर? आसवन इसका राइट Answer होगा। क्या सभी बच्चे यहाँ पर सही से समझ पा रहे हैं? बिल्कुल सभी बच्चे यहाँ पर सही समझ पा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है तो बिल्कुल देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, तो देखिए किस विटामिन की कमी से पेलाग्रा रोग होता है? तो बिल्कुल बच्चा यह तो इजी क्वेश्चन था सर, विटामिन बी थ्री। क्या है? बेरी बेरी होता है विटामिन बी से। यहाँ पर इनके अलग अलग नाम है। विटामिन बी की बात कर लो तो बेरी बेरी है और विटामिन बी इन्होंने थ्री पूछा था तो क्या होगा सर? इसे होता है आपका पेलाग्रा। बिल्कुल आप सही करेंगे, हम हम लोग जो है गलती नहीं करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया था, विज्ञान संख्या के अध्ययन से संबंधित है। एड एज ए टीस क्वेश्चन करवाया था बच्चा, जिन विद्यार्थियों ने हमारी क्लास लगाया है बिल्कुल गलती नहीं किया होगा, डेमोग्राफी होगा। क्या होगा सर? डेमोग्राफी होगा। मैं आपको जो है क्लास से स्क्रीनशॉट लेकर भी बता सकता हूँ कि मैंने ये क्लास करवाया था और ये क्वेश्चन आया है। चलिए बाहरी कान को खालिस्तान कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है पिन्ना। क्या कहा जाता है सर? पिन्ना। क्या होगा सर? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट Answer होगा। बिल्कुल सर हमने क्या किया है, ऑप्शन नंबर ए प्रयास किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा कैल्शियम कार्बोनेट का एक रूप है?
तो यह है उपरोक्त सभी। क्या है सर? केवल चूना, केवल चाप या केवल मार्बल। तो क्या होगा? तीनों जो है यहाँ पर कार्बन के रूप। विद्यार्थियों का सही प्रयास। चलिए चलिए बच्चा इतने ही क्वेश्चन यहाँ पर शो हो रहे हैं। चलिए इस पीडीएफ में इतने ही क्वेश्चन आए हैं। चलिए बच्चा इसमें पैंसठ ही क्वेश्चन आए हैं, यहाँ पर चौंसठ ही क्वेश्चन आए हैं। बच्चे जो पच्चीस क्वेश्चन है मैं आपको नेक्स्ट वाली क्लास में कंप्लीट करवा दूंगा। यहाँ पर इन्होंने जो है पीडीएफ जो है हमारे पास पच्चीस क्वेश्चन यहाँ पर आपके शो नहीं हो पाए हैं, तो जल्द चलिए इतने ही क्वेश्चन थे आपके। मैं बाकी क्वेश्चन आपको कल जो है करवा दूंगा या फिर मैं शाम वाली क्लास में आपको दे दूंगा। बट अभी आपको कौन सी क्लास स्टार्ट होने वाली है, आपकी महत्वपूर्ण क्लास जो सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है। तो अब जो है आपकी आठ बजे क्लास प्रारंभ होने वाली है। तो जो स्टूडेंट यहाँ पर अभी नहीं जुड़ पाए हमसे तो आठ बजे वाली क्लास में जरूर जुड़िएगा। तो चलिए बच्चों, यहाँ पर कितने लोग जुड़ चुके थे मुझे थम्सअप करके बताइए कि हाँ सर हम जुड़ चुके थे। चलिए तो देखिए बच्चा, अगर आप लोग चैनल में नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और हमसे तो आप लोग बने ही हुए हैं तो कुछ सीखने को मिलेगा और हम भी सीखेंगे सर, और आप ही बिल्कुल हमें सिलेक्शन दिलवा सकते हैं। पेशेंस रखिए, भरोसा रखिए और सभी क्लासेस को आप लोग ज्वाइन कीजिए। चलिए जय हिंद बच्चों, फिर मैं आपको नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं अभी, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और इसी Pattern पर अपनी एग्जाम की तैयारी कीजिएगा। चलिए जय हिंद, जय भारत।